हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि Google map में जो है आप apna ghar kaise dekh sakte hain। तो चलिए बिना समय गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। आपको Google map application को ओपन कर लेना है। तो हमारा जो ये मैप का एप्लीकेशन है वो यहाँ पे दिखाई दे रहा है। इस पर क्लिक करके जो है हम इसको ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद जो है आपका लोकेशन यहाँ पे जो है देखने को मिल जाएगा। अगर लोकेशन आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है तो आपको जो है यहाँ पे लोकेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो है जहाँ कहीं भी आप के मैप में कहीं पर भी होंगे, जैसे ही लोकेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो लोकेशन जो है आपका दिखाई देना शुरू हो जाएगा। दोस्तों, हमारा जो घर है वो रोड के किनारे है, तो यहाँ पे जो है बहुत ही अधिक संभावना है कि हमारा जो घर है वो Google map में दिखाई देगा। अब इसको देखते कैसे हैं, तो देखने के लिए जो है जैसे ही आप जूम करेंगे तो यहाँ पे जो आप देख सकते हैं, ये देखिए यहाँ पे नीचे की तरफ एक स्ट्रीट व्यू का ऑप्शन जो देखने को मिलेगा, इस पे क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो है आप देख सकते हैं कि ये वाले डब्बे में आपको Google map जो दिखाई दे रहा होगा और इस मैप में जो है ना ये नीला कलर की जो लाइन जो बनी हुई है, ठीक, ये रोड पे जो आसमानी कलर की जो लाइन बनी हुई है, तो ये जहाँ जहाँ पर ये आसमानी कलर की लाइन बनी होगी वहाँ वहाँ का जो है आप पिक्चर यानी कि फ़ोटो जो आप देख सकते हैं। जैसे कि मैं अगर यहाँ का देखना चाहता हूँ तो यहाँ पे क्लिक करूँगा तो यहाँ की पिक्चर जो है ऊपर की तरफ जो है हमको देखने को मिल जाएगी। इसको थोड़ी सा हम जूम आउट करते हैं। देखिए हमारे घर के पास ये जो रोड है, ये दोनों रोड जो यहाँ पे दिखाई दे रही हैं, एक इधर से गई है, एक यहाँ पे आगे तरफ से गई है। तो मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ तो यहाँ पे जो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है एक फ़ोटो दिखाई दे रहा है। ये फ़ोटो जो है 360 फ़ोटो रहता है। ये आप देख सकते हैं कि चारों तरफ से जो ये फ़ोटो क्लिक किया गया है, तो इसको जो है 360 फ़ोटो बोला जाता है। और ये मैप की जो गाड़ी रहती है, एक फोर व्हीलर रहती है, उसके ऊपर जो है कैमरा लगाया जाता है, तो वो गाड़ी जो है आगे चलते रहती है रोड पे और फ़ोटो क्लिक करके और Google map में जो है अपडेट करते रहती है। ठीक, तो ये जो है 2024 का जो है ये मैप है और यहाँ पे जो आप देख सकते हैं कि हमारा जो घर है वो यहाँ पे दिखाई दे रहा है। ये देखिए यहाँ पे जो है हमारी गाड़ी खड़ी है और यहाँ पे जो है हमारा घर यहाँ पे दिखाई दे रहा है। ये देखिए ये हमारा घर है। ठीक, तो कुल मिलाकर यहाँ पे जो है आप स्ट्रीट व्यू, इसको, इस सिस्टम को, इस सर्विस को जो है बोलते हैं स्ट्रीट व्यू। तो इसी के मदद से जो है आप apna ghar जो है देख सकते हैं। अब मान के चलिए किसी किसी रोड पे जो ये लाइन नहीं बनी हुई है, ब्लू कलर की लाइन नहीं है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है ब्लू कलर की लाइन है। ये देखिए यहाँ पे जो ब्लू कलर की लाइन जो है दिखाई दे रही है।
ये देखिए यहाँ पे दिखाई दे रही है, तो यहाँ पे जो है पिक्चर देख सकते हैं। वहीं इस तरफ, इस तरफ की रोड पे जो है ये ब्लू कलर की लाइन जो है नहीं दिखाई दे रही है। इसका मतलब ये है कि ये जो गाड़ी है इस तरफ जो है इस रास्ते पर नहीं गई है। तो अगर आपका घर जो है मेन रोड पे है या किसी ऐसे रोड पे है जहाँ पर आप के यहाँ पर जो है गाड़ियाँ चलती रहती हैं और वहाँ पर जो है गूगल मैप की जो है गाड़ी अगर आई होगी तो वहाँ का जो है फ़ोटो उसने क्लिक किया होगा, तो वहाँ का जो है फ़ोटो यहाँ पे देख सकते हैं। ठीक है, तो देखने के लिए सिंपल करना क्या रहता है, आपको गूगल मैप एप्लीकेशन को ओपन करना है कुछ इस प्रकार से और यहाँ पे लोकेशन पे क्लिक कर देना है। तो लोकेशन पे आप पहुँच जाएंगे, थोड़ी सी जूम करना है। जूम करने के बाद जो यहाँ पे आपको ऑप्शन जो है ये वाला देखने को मिल जाएगा स्ट्रीट व्यू का यहाँ पास। तो यहाँ पे क्लिक करके जो है आप यहाँ का स्ट्रीट व्यू जो है देख सकते हैं और अपने घर को भी जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं। ये देखिए ये हमारा घर है। फुल स्क्रीन करना हो तो यहाँ पे फुल स्क्रीन का ऑप्शन भी जो देखने को मिल जाएगा। तो इस पर क्लिक करके जो आप स्क्रीन को जो फुल कर सकते हैं और अपने घर को गूगल मैप में देख सकते हैं। तो दोस्तों कुल मिलाकर इस वीडियो में केवल इतना ही था। उम्मीद करता हूँ कि यह वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी। पसंद आए तो लाइक करिएगा। कोई भी नया सवाल रहता है या कमेंट कुछ बताना है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर हमसे पूछ सकते हैं, बता सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया दोस्तों, धन्यवाद, जय हिंद।